आज हम सीखेंगे हमारे जो यहां पंजाब और हिमाचल के बॉटर पे रहते हुए हम इस रेसिपी को बोलते हैं पतेड़े यहां पहाड में इसको बतोड़े बोलते हैं कहीं पतोड़े बोलते हैं लेकिन हमारे यहां पतेड़ बोलते हैं इसको तो उसमें यह होता है कि पटो के इसाफ से अंदाज से हम बेसन मैं इसका आपको अंदाज यह नहीं कहूंगा कि कब डालें दो कब डालें पतो के साफ से जितनी आप मोटी लेर पतो बेचानी होतना बेसन आप ले लें साथ में जीरा हल्दी गरमसाला नमक बीटी सौंप अमचूर और धनिया बोडर को चलिए में अंदाना यह साथ में रखेंगे तेल और थोड़ा यस को जायके दार बनाने के छियां इसमें हींग लावें तो सरसों का तेल, इस बहुत पतेलों को बहुत ही प्रशा स्था बेकिस्वाद ।ो संधी को यह हुश्ब Corin呢 क Taylor exist झाल झाल पत्ता फ्लैट रूप से किसी भी आप फ्लैट सर्फिस पे जैसे कि मैंने थाली रखी है नीचे इसे ऐसे फ्लैट सर्फिस पे यह बठाया जा सके एसे इसके अगर डंठल आपको लगता है जाता है कि और थोड़ा काटना पड़ाएका तो इसको कच्चा करके आसे चाकु से आप इसको काट सकते हैं ऐसे ही आप सभी पत्तों में करेंगे क्योंकि हमने इन पत्तों को यहां हमने इस पर बेशन लगाना है तो और उसके बाद बेशन लगाना के बाद हमने एक के उपर एक रख रहा है तक ही फ्लैट हो जाए तो हमने हर पत्ते के डंठल को यह देखी ऐसे काटके और इसमें एक ऐसी ऐसा कट लगाते यह इससे कट लगाने से यह पता ऐसे पर शाला है तो बिखा जो प्रेशन का जो प्रेशन का जो प्रेशन के तरह कि अब जमा भी रहे ना ज्यादा थिक ना ज्यादा है बहुत इस पर पतला भी नी करना है अब इसको लगाना शुरू कर सकते हैं अब इसको लगाना शुरू कर सकते हैं अब इसको लगाना शुरू कर सकते हैं अपनी नगर में आज कल दिन भी अंधेरी रात है साया ही अपने साथ था साया ही अपने साथ है साया ही अपने साथ है साया ही अपने साथ है जाने कहा गए वो दिन कहते थे तेरी राह में नजरों को हम बिचाएंगे कहते थे तेरी राह में नजरों को हम बिचाएंगे चाहे कही भी तुम रहो चाहेंगे तुमको उम्र भर तुमको न बूल पाएंगे तुमको न बूल पाएंगे मेरे कदम जहां पड़े सजदे किये थे यार ने मेरे कदम जहां पड़े सजदे किये थे यार ने मुझे को रुला रुला दिया जाती हुई बहार ने जाने का हाँ गए वो दिन कहते थे तेरी राह में नजरों को हम बिछाएंगे नजरों को हम बिछाएंगे यह अब पत्यर बनने के लिए तयार है इसके बाद हम स्कीमिक करेंगे लेकिन आपको यह उताया है कि इस पे जो हमने बेशन की लेल गाई जैसे आपने देखा मेरे वीडियो में पिछे कि हमने बेशन की लेल बहुत पत्लित आई फर्स्ट जो होता है उसमें हमने फुरी मुटी लगाई उसके बाद फुरी हो किया इसको जो पैकिंग करते हैं यह भी ध्यान लखने वाली बाद है इसको पैकिंग करते हैं यह ध्यान लखने बाद है कि बेशन कहीं भी देखे ना सिरफ हमने बॉइल इसके पत्ते देने होते हैं और यह पैक रहे लेकिन पत्तों को बहुत ज़्यादा है नीट लखाना है एक दो तीन तीन पत्ते 3 पते maximum कोशिश करिए कि 3 पते ही लगाएं दिखिए मैंने हर उसमें 3 पते ही लगाएं ज्यादा मुटे होगे तो अंदर तक स्टीम नहीं जाएगी इस करण इसको थोड़ा पतला रखें और तकि ये कि स्टीम अंदर तक जाए और ये अंदर तक वायल स्ट अफ हो जाएं ठी इसमें सिर्फ ये स्टीम होता है इसे जएड़ा स्टीम नहीं देनी है तो ये नहीं तो पत्ते जो गल जाते हैं ये हमारी स्टीम की वी हो है स्टीम करके इनको मैंने क्या किया हुआ है कि मैंने इसको एक ठंडा होने के लिए फ्रिज में रखिया था क्योंकि एकदम स्टीम देखो थोड़ा सा हाड हो गया है, हाड हो गया है, अब इसको हम जो इसका धागा हमने लगाया था वो निकाल सकते हैं, इसको प्यार से निकाले धागे तो तक यह है कि बहुत ज़्यदर कटे ना, जो अगला अब इसको होरिजोंटली काटना है आपने, यह जो आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ, बहुत यह आपकी यह से, होरिजोंटली काटना है आपने, ताकि ऐसे पीस मनें, ताकि आपको अंदर जो हमने बेसन लगाया था, वो उसकी लेर नज़र आए, ऐसे, इसको लगते जाए, जैसे जाए, तावले, उसपे आप सबस्कोंदी करें, तावादे रखनें और उसपे जैसे मैंने आपको पीस काटके बताये थे, यह पीसिज आपने वैसे रखनें, जैसे हम उसको तवाफराई कर रहे हैं, वैसे रखनेंगे आप, जैसे सबस्क्ता तावा के साथने मैंने आपको थे तावाफराए तो, AllahGB वैसे जैसे. झाल